मुझे यकीन नहीं था कि faceless topic पर मेरा video 1.2 million plus views मुझे लेके देगा और उस video को देख करके लाखो लोगों ने अपना पहला faceless YouTube channel भी बनाया मुझे काफी सारे comments मिलें जो positive थे और कुछ negative बट एक लड़की का comment जो कि मुझे बोल रहा था कि क्या हम सिर्फ AI photos का use करके एक YouTube channel बना सकते हैं बस इसी question का answer ढूंडते ढूंडते मैं इस video पर पहुंचा इस video के comment section में हर एक वो बंदा जिसने पूरी video देखी थी वो motivated फील कर रहा था इवन कि जब मैं इस video को देख रहा था तो मुझे भी नहीं पता चला कि कब ये video start हुई और कब ये खतम भी हो गई क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा था कि ये पूरी story मेरे उपर है मैं वो सब चीजें इस video में relate कर पा रहा था जो की असल जिंदगी में मेरे साथ हुई है बस यही से इस video को बनाने का मुझे idea आया और इस video का title है Make a Faceless Stories YouTube Channel अगर आप beginner हैं और अभी तक आपने कोई भी YouTube Channel नहीं बनाया है Then I am 100% sure कि आप इस video से inspire हो करके अपना पहला YouTube Channel जरूर से शुरू करोगे ये video तीन chapters में divide है जिसमें आपको research, editing और uploading मिलेगी और आखिर में मैं आपको बताऊंगा कि इस तरह का YouTube Channel स्टार्ट करके अपना career YouTube automation में कैसे पाट्शू कर सकते हैं एक great story बनाने के लिए हमें तीन चीजों की जरूरत होगी First of all you need to know your audience ये सवाल आपको अपने खुद से करना है कि आप किस तरह की audience को target तरना चाहते हैं अब stories तो children भी देखते हैं, adults भी देखते हैं and senior adults भी देखते हैं अगर आपको children audience target करनी है तो उसके लिए आपको animated stories बनानी पड़ेंगी अगर आपको teens target करने हैं तो आपकी story में value होनी चाहिए वेजिल्स यहाँ पे जादा matter नहीं करते हैं और अगर आपको older adults target करने हैं तो फिर आपको उनके जमाने की stories को upload करना चाहिए I am choosing adult audience इसलिए हमें valuable and relatable story को find करना पड़ेगा जिसके लिए मैंने आपको तीन website परवाइड की हैं इन website में आपको हर type की story मिल जाएगी link in description और हाँ काफी सारे लोगों के दिमाग में ये जलक उठ रही होगी कि हम तो stories chat GPT से भी generate करवा सकते हैं Yes, you can also generate your stories with chat GPT लेकिन वो wife हमें chat GPT के story में देखने को नहीं मिलती है जिससे इनसान relate कर सके After researching hard, I found this story Then second point, storytelling Storytelling का यही मतलब है कि आप किस वे में लोगों को कुछ सुना रहे हैं अब जाता तर लोग normal तरहे कैसे ही story को सुनाते हैं लेकिन अगर आपने अपनी story में emotions एड़ किये होंगे Suspences एड़ किये होंगे Action एड़ किये होंगे तो आपकी story कहीं गुना बहतर बनेगी एक normal story से और आपकी story unique and interesting भी बनेगी क्योंकि जिससे दिल लग जाता है उसकी गलत बातें भी सही लगती है और जिससे दिल नहीं लगता उसकी सही बात भी हमारे लिए कोई माइने नहीं रखती जैसे जब हम अला दिन की कहानी सुनते हैं तो अला दिन तो पेशे से एक चोर है अब चोर की कहा इज़त लेकिन अला दिन की है क्योंकि हम उसके नजरीय से कहानी सुनते हैं जो स्टोरी मैंने फाइंड की है उसका टाइडल है फोकॉस अन यूर हैपिनेस, नॉट अन प्लीजिंग अदर ये कहानी बताती है कि सब को खुश करने की कोशिश करने के नुकसान क्या होते हैं अब यहाँ पर मैंने वैपसाइड के थुरू एक कहानी को फाइड किया है लेकिन अगर आप एक सच्चा और इमानदार क्रियेटर बनना चाहते हैं कुछ यूनिक चीजें लोगों को दिखाना चाहते हैं तो उसके लिए यह मेरा थर्ड स्टैप जरूर से फॉलो करना अगर आपनी यह फिल्ड को चूज कर ही लिया है तो आपको एक रिस्पोंसिपल क्रियेटर बनना है आपको यह माइंड में रखना है कि मुझे कही न कहीं से स्टोरीज लेके आना है और अपनी ओडियन्स को एक great lesson देना है जिससे वो motivated और सही decision लेने में सफल हो इसके लिए आपको books read करने चाहिए और कुछ ऐसी lines जो आपको लगे कि हाँ इस lines से मेरी audience relate कर सकती है तो उसे highlight जरूर से करें और जब भी आप अपनी next story create करोगे तो वो lines को add करने का try जरूर से करना next हमारा maximum time reels में जाता है अब उन्ही reels में से आप अपने लिए भी कुछ निकाल सकते हो अपना content find कर सकते हो आपको सबसे पहले motivational pages को follow करना है और अब आपके सामने जब भी आपकी YouTube content के related कोई reel आए तो आपको उसे उसी वक्त like and save करना है इससे Instagram को एक signal जाएगा कि इस particular user को सिर्फ motivational reels से पसंद है then आपके सामने और भी better reels आएंगी जिनमें आप अपना YouTube channel के content असानी से निकाल सकते हो वैसे तो ये story हमें English में मिली है लेकिन अगर मैं चाहूँ तो इसको मैं convert कर सकता हूँ हिंदी में भी I think मेरे लिए यही best रहेगा तो उसके लिए मुझे chat GPT का सहारा लेना पड़ेगा और ये मैं पूरी story को यहाँ से copy कर लूँगा and then paste it here and then यहाँ पे मैं एक prompt add करूँगा which is convert this story in simple English and then paste the story here अब सबसे पहले मेरा यह काम है कि मुझे इस कहानी को पूरा पढ़ना चाहिए और इसमें क्या-क्या characters हैं उनको write down करना चाहिए तो यह कहानी मैं आपको एक विस्तार पूरपक थोड़ी सी समझा देता हूँ देखो इस कहाने में कुछ ऐसा है कि एक बूड़ा और एक बच्चा जो की अपने मालिक के साथ farm house में काम करते थे अब उस मालिक ने उन्हें बोला कि आप दोनों को शेहर जाना है और शेहर से कोई खाद या फिर fertilizer लेके आनी है बच्चे और बूड़े ने कहा ठीक है हम जाते हैं और उनके साथ मालिक ने एक गदा भी बेज़ दिया अब शेहर थोड़ा दूर था तो सबसे पहले क्या हुआ कि बच्चा गदे पर बैठ गया और जो बूड़ा बैकती था वो उसके साथ साथ चल पड़ा रास्ते में उन्हें एक आदमी मिलता है उसने कहा ये बहुत शर्म की बात है इस बच्चे के लिए बच्चा तो जवान है इसको चलना चाहिए और बूड़े को गदे पर बैठ कर सफर तै करना चाहिए ये बात सुनकर बच्चा सीधा नेचे उतर गया और बूड़े अंकल को बोला कि आप जाकर गदे पर बैठिये अब बूड़ा आदमी गदे पर बैठा है और लड़का चल रहा था फिर आगे उनको एक औरत मिलती है जो कि बूड़े आतमी को डांटती है वो बोलती है कि तुम से देखा नहीं जा रहा छोटा वच्चा तुने चलने पर लगाया हुआ है और खुद गदे पर बैठ कर आराम से चल रहा है तुम्हें शरम नहीं आती ये सुनकर दोनों ने सोचा कि हम दोनों को चलना चाहिए अब वह दोनों चल रहे हैं और साथ-साथ गदा भी चल रहा है थोड़ी देर बाद एक दुकान के पास रुक कर पानी पीने लगे दुकानदार ने कहा तुम दोनों बेवकूफ हो क्या तुम्हेरे पास गदा है चलने के लिए फिर भी तुम दोनों चल रहे हो तो उनोंने सोचा कि दोनों गदे पर बैठ जाते हैं अराम से कुछ समय बाद उनोंने एक जुन्ड देखा जो कह रहा था तुम दोनों के पास इंसानियत नहीं है तुमने बिचारे गदे पर जादा बोज डाल दिया है लड़का और बुड़ा आदमी गदे से उतर गए और सोचने लगे फिर उनोंने गदे को कंदे पर उठाने का फैसला लिया और चलने लगे गदा बारी था तोने मुश्किल हो रही थी जब वो एक छोटे पुल के पास पहुंचे गदा उनके हाथ से चूट गया और नदी में गिर गया और डूब गया गदा डूबते देख लोग बुड़े आदमी और लड़के को गाली देने लगे तो इस कहानी का मतलब यह है कि जितना तुम लोगों को खुश करने की कोशिश करोगे लोग कभी खुश नहीं हो सकते हैं अब इस कहानी में आपको पता चल गया एक गदा है एक छोटा वच्चा है और एक बूड़ा है यह तीनों चीज़े हमें जिनरेट करनी हैं फ्रॉम एआई इसके लिए हम यूज़ करेंगी लियनाड़ो एआई लेट मी ओपन लियनाड़ो अब यहाँ पिर आपको सबसे पहले Sign Up करना होगा अब Sign Up करने के लिए मैं हमेशा अब आपको कोड मीलेगा जो की टेम्प मैल में ही आपको देखने को मिल जाएगा Just click on it और यह रहा verification code Let me copy and paste it here and confirm account यह आपका account successfully create हो चुका है Leonardo AI में यहां से आपको अपना username set करना होगा, कुछ भी रख सकते हो अब आपको click करना होगा image creation के उपर लेकिन उससे पहले आपको resolution select करने होगी आपकी YouTube वीडियो है तो आपको 16.9 select करना है keep in mind आपको 150 tokens मिलेंगे इन 150 tokens में से आप 4-5 images शायद से generate कर सकते हो वैसे हम देखते हैं कितने लगते हैं पहले कहानी की शुरुआत होती है एक बच्चे और एक बुड़े से और ये दोनों जने बच्चा और बुड़ा उसमाली के आगे काम करते हैं ठीक है पहले तो हमें एक farming house बनाते हैं दिमाग में कर रहा था exactly वही है सो इनमें से मुझे एक download कर लेना चाहिए अब आपको एक चीज़ और समझाने वाला हूँ अब तो ये एक simple image है अगर आप चाहते हो कि ये image थोड़ी सी live हो जाए मतलब वीडियो में convert हो जाए 4-5 seconds की वीडियो बन जाए उसके लिए आपको जर्स क्लिक करना होगा generate motion वीडियो वाले option के उपर if you will click on तो यहाँ पर 25 token generate करने में लगेंगे ओके let me generate और आप देख सकते हैं उपर हमारे 99 tokens left है जब तक ये video convert हो रही है तब तक हम और images generate करने की कोशिश करते हैं ओके यह scene हम अपनी वीडियो में beginning में लगाएंगे उसके बाद है एक छोटा बच्चा image हमारी generate हो रही है मैंने यहाँ पर prompt लिखा है young boy who is working at the dairy farm लेकिन उससे पहले ही हमारी यहाँ पर वीडियो भी generate हो चुकी है let me open it and you can see जो हमारी photo थी अब वो live हो चुकी है कुछ इस तरीकी given कर आई है यह काफी हद तक सही हो जाएगी जब आप इसको थोड़ा और generate करने की कोशिश करोगे अब हमारे पास वो photo आ चुकी है जो कि हमें चाहिए थी a why working at terry so this is good and इसी के साथ साथ हमें एक चाहिए old person हम लिख लेगते हैं with old man यह सारी images काफी ज़्यादा काम की है यह सारी जारी आपको download कर लिनी चाहिए क्योंकि यह free में generate हो रही है तो एक भी image को आपको छोड़ना नहीं है basically अब मुझे अगला यहाँ पर प्रॉम्ट डालना है जब यह old age person यह छोटा बच्चा और एक गदा यह तीनों शेहर की तरफ जा रहे हो मैंने यहाँ पर प्रॉम्ट डाला है a young voice sit on a donkey and a old man walks on the road देखते हैं क्या result हमें देखने को मिलते हैं यह image काफी ज़ादा सही है इसको भी आप डाउनलोड करके अपने पास रख लीजिए अब second time क्या हुआ था बुड़ा आदमी गदे पर था और बच्चा राम से चल रहा था नहीं आप ए प्रॉम्ट टाइप किया है इस पर an old man sits on a donkey and a young boy walks on the road और इस पर जैसे ही मैंने generate के ओपर click किया तो इन्होंने मुझे बॉल दिया कि आपके पास आप tokens की कमी है आपके सारे tokens खरच हो चुके हैं इसलिए stage पर आपको subscription लेने पड़ेगी लेकिन इसका भी जुगाड है don't worry यह image काफी ज़ादा सही है और जो हमें actual में चाहिए था यह वही चीज है अब मेरे पास token की कमी हो चुकी है यहां तो मुझे 24 hearts के लिए wait करना पड़ेगा for more 150 tokens otherwise मैं क्या कर सकता हूँ कि एक और नया account बना करके लियोनाडो में image generate कर सकता हूँ इसके लिए मुझे फिर से temp mail का ही use करना है let me click on delete button यहां पर मेरे सामने एक और नया mail आ जाएगा जिसको मैं use कर सकता हूँ यह रहा इसको मैं copy करूँगा यहां से लेकिन उससे पहले मैं यह सारी images को download कर लेता हूँ अब मुझे सीधा यहां से log out कर लेना होगा and let me click on sign up again और यहां भी मुझे अपनी new email से sign up कर लेना है let me create a password and then click on sign up फिर से temp mail में बापिस आ जाँगा और यहां पे एक और new verification code मुझे देखने को मिलेगा let me copy here username set करने की बारी आ चुकी है फिर से next करते हुए यहां पे professional and then done and फिर से वही 16 ratio 9 and इस पार यहां पे मैं type करने वाला हूँ a young boy, an old man and a donkey walk on the road just click on generate ओके हमारे पास 4 images आ चुकी है इन मेंसे मुझे download कर लेनी चाहिए कोई दो अब मुझे यहां पे prompt add करना है जिसमें क्या होगा कि गदे के उपर दोनों जने बैठ कई है a young boy and a old man sit on the donkey ओके तो यह image गाफी अच्छी है इसको हम download कर लेते हैं वैसे हम इस image को फिर से regenerate कर सकते थे और एक better results उमीद कर सकते थे लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि चलो इतना भी काफी है आपको पता तो चली ही चुका है अब बारी है उस prompt को add करने की जिसमें क्या होगा बच्ची और बूड़े के कंदों पर गदा ऐश कर रहा होगा और मेरा prompt है a young boy and an old man are walking with a donkey on their shoulders देखते हैं हमें क्या results मिलते हैं क्या यह मेरा prompt AI समझ भी पाएगा या नहीं देखते हैं क्या results मिलते हैं इस बार मैंने लिखा है a young boy and an old man lift the donkey on their shoulders and walking ओके इस बार हमें कुछ अच्छे results मिले हैं like this यह थोड़ा अच्छा लग रहा है मुझे तो इसको मुझे easily download कर लेना चाहिए क्या ही कहानी है और यह क्या ही results मैं बनाने की कोशिश कर रहा हूँ यह हमने दो photos को download कर लिया है और यहां पे हमारी कहानी समाप्त होने वाली है लेकिन एक image हमें और generate कर लिनी चाहिए जिसमें पानी में हम गदा डुबा देंगे और कहानी को खतम कर देंगे इस पर मेरा prompt काफी जादा खतरनाक है मैंने यहां पे लिखा है यंग बोई and an old man are watching in the river where a donkey falls in the same river देखते हैं क्या हमें यह परिनाम देते हैं मुझे वो picture मिल चुकी है जो कि exactly मुझे चाहिए थी यह रहा मैं यही चाहता था कि इस कहानी का end कुछ इसी तरह से हो बच्चे और बुड़ा काफी जादा खुश है और यह साइड में गदा जो की बला लेकर इनके साथ चला था अब यह आराम से डूब रहा है अब यह आराम से चहर जा सकते हैं दोनों और कोई यह नहीं बोलेगा कि तुम गदे पर क्यों बैठे हो और अगर बैठे हो तो दोनों क्यों बैठे हो कहानी यहाँ पर समाप्त होती है इसली हम भी इसको डाउनलोड करते हैं और अपना image creation वाला काम यहीं पर समाप्त करते हैं अब नेक्स यह हमारा काम है वो है अपनी वीडियो के लिए voice over करना उसके लिए मैं अपने mobile का यूज कर सकता हूँ और अगर आपके पास एक छोटा सा माइक है देन इससे खुशी की बात और क्या हो सकती है आपको सीधा अपना mobile अपने मूग के आगे रखना है और अपने script रेड करना, start करना है मुझे इस वीडियो के लिए voice over करने में सिर्फ और सिर्फ 5 मिनट का टाइम लगा अपनी voice को clean and crisp बनाने के लिए मैं Adobe Podcast का यूज करने वाला हूँ जो कि एक free AI tool है इसमें अपनी voice को सीधा import करो and थोड़ी देर wait करने के बाद आपकी audio में से background noise, room echo and और भी जो चीज़ें आपकी voice को खराब बना रही होगी वो सब remove करती जाएंगी इतना सब कुछ करने के बाद मैं अपनी voice को लेके आ जाओंगा auto city में अब इस software की help से मैं अपनी audio में से gaps remove कर सकता हूँ और audio को merge कर सकता हूँ अब video editing के लिए मैं यूज कर रहा हूँ cap cut आप कोई भी application या software का यूज कर सकते हो ये editing इतनी असान है कि आप अपने mobile device में भी कर सकते हो जस्ट सबसे पहले अपने photos को उठा करके ले आओ जो की हमने AI से generate करे है ये अपनी voice जिसको हमने audio city से पूरा edit करके पूरा perfect बना दिया है voice को मैं timeline पे ले आया हूँ एक बार की बात है एक बुड़ा आदमी और एक लड़का farmhouse में काम करते थे इसको यहाँ पे लेके आना है एक बार की बात है एक बुड़ा आदमी और एक लड़का farmhouse में काम करते थे farmhouse के मालिक ने उने कहा कि वो गाउं जाकर जानवरों के लिए अनाज खरीद लें अब यहाँ पे मुझे photo ad करनी है मालिक और farmhouse की अब इसके बाद मुझे जो photo ad करनी है उसमें क्या होगा कि गदे की उपर बच्चा बैठा है साथ में बुड़ा चल रहा है और गदा जो की main character बहुत ही खुश है लड़का गदे पर बैट किया और बुड़ा आदमी उसके साथ चल रहा था रास्ते में एक आदमी मिला जो उन्हें पहचानता था हमने अपने हिसाब से photos तो generate कर लिये थे लेकिन कुछ ऐसे background scenes जो की हमें अभी भी generate करने बागी हैं तो उसके लिए हम कुछ नहीं करेंगे सीधा Leonardo AI में जाएंगे और वहां से easily prompt add करके अपने मन चाहा photo generate करवा सकते हैं यू कें सी हम यहां पे दूसरे दिन add on हुए हैं और आप देख सकते हैं 150 tokens और यहां पे credit हो चुके हैं जिनका हम use कर सकते हैं अपने photos को generate करने के लिए अब मैं यहां पे prompt डालता हूँ क्यूंकि और बुड़ा आदमी उसके साथ चल रहा था रास्ते में एक आदमी मिला जो उन्हें पहचानता था उसने कहा देखो बुड़ा आदमी चल रहा है और रड़का आराम साथ मुझे यहां पे कुछ इस तरीके से बताना पड़ेगा कि बच्चा जो गदे पर बैठा है और बुड़ा साथ में चल रहा है उन तीनों की तरफ एक आदमी देखते हुए कह रहा है तो मैंने यहां पे prompt डालता है A man is watching an old man and a child The child is sitting on a donkey and all are walking चलो देखते हैं यहां पे हमें क्या results देखने को मिलते हैं This is what I exactly need मुझे यही photo चाहिए थी अपनी वीडियो में यूज करने के लिए Let me download it और उठा करके इसको ले आऊंगा मैं सीधा CapCut application में और इसको timeline पे लेते हुए इसको असानी से adjust कर लूँगा और अब आप देख सकते हैं हमारी वीडियो रास्ते में एक आदमी मिला जो उन्हें पहचानता था उसने कहा देखो बुड़ा आदमी चल रहा है और लड़का आराम से गदे पर बैठा है शरम की बात है ये सुनकर लड़का और बुड़ा आदमी ने सोचा कि ये सही कह रहा है Now I have to add another photo जिसमें क्या होगा कि बुड़ा आदमी अभी गदे पर आराम कर रहा है और छोटा बच्चा बेचारा साथ में चल रहा है फिर रास्ते में एक औरत मिलती है That is a woman watching an old man and a child The child is sitting on a donkey and all are walking Okay, मैं यहां से ये image भी डाउनलोड कर लेता हूँ And इसको भी मुझे डाउनलोड करना चाहिए औरत मिलती है वो औरत उड़े आदमे को डांटी है ये वही image है जो मुझे चाहिए थी Okay, let me download it और इसको मैं उठा करके ले आउनलोगा And इसको यहां पे मैं लगा डाउनलोगा आराम से क्योंकि बूड़ा अब गदे पे बैठा है और बच्चा आराम से नीचे चल रहा है And एक औरत उसको देकर डांट रही है Okay, perfect scene पास्ते में एक औरत मिलती है वो औरत की दूनों को चलना चाहिए थोड़ी देर बाद एक दुकान के पास मैंने सारी images को perfectly adjust कर लिया है According to the video अब मुझे इस वीडियो को थोड़ा और attractive बनाना होगा और चले आना होगा animation में और यहां पे मैं select करूँगा zoom one एक बार की बात है इसको मैं add on कर लूँगा अपनी जारी images में अब इस वीडियो को थोड़ा और attractive बनाने की कोशिश करता हूँ जाता हूँ मैं सीधा effect वाले section में और यहां मैं एक effect का use करने वाला हूँ इसको मैं add to track करूँगा और इसको पूरा project में फिला दूँगा and you will see हमें results कुछ इस तरीके के मिलेंगे एक बार की बात है एक बुड़ा आदमी और एक लड़का farmhouse में काम करते थे मैंने cap cut में 80% तक का काम कर लिया है अब इसमें मैं एक music add करूँगा जिसके लिए मैं use करूँगा pizza way यहां से मुझे क्लिक करना होगा music वाला section and यहां पर मैं लिखूँगा suspenseful music मेरे सामने जितने भी music आये हैं यह सारे copyright free हैं बट keep in mind आप जो भी music यूज़ करोगे उसको description में credit जरूर से दे देना like यह just relax करके music है जो कि काफी जादा suspenseful है मैं यहां पे सीधे डाउनलोड करूँगा और इसको उठा करके cap cut में लेके आ जाँगा and paste it here अब मुझे इनकी value और जर्ज़ करने होगी according to my video एक बार की बात है एक बुड़ा आदवी और एक लड़का farmhouse में काम करते थे farmhouse के मालिक नहीं ने कहा कि वो काम जाकर मुझे लगता है यह perfect music है मेरी वीडियो के लिए मैं squad adjust कर लोगा according to my video and then click on export button लेकिन हमारा काम यहीं पे समाप्त नहीं होता है इस वीडियो में हम subtitles भी आड़ करेंगे उसके लिए मैं यूज़ करने वाला हूँ flex clip मैं यहां से सीधा अपनी वीडियो को ड्रैग करूंगा and drop it here click on plus icon and then click on subtitle and then AI auto subtitle and यहां से हमें इंडिया सर्च करना होगा and इंडिया इंग्लिश के अपर select करते हुए just click on generate button हमारे subtitles generate हो चुके है and if you will click on style option you can see there are lot of styles you can choose any of them like यह neon काफी अच्छा है यहां से आप इनका color भी change कर सकते हो मैं इसका color yellow रखूंगा यहां फिर blue I think यह west रहेगा अब यहां से आप इसके alphabet को all capital भी कर सकते हो and किसी line में अगर आपको कोई गलती दिखती है तो इसलिए आप यहां से edit कर सकते हो आप इनको drag करके center में ले आ सकते हो नीचे ले आ सकते हो वो आपकी मर्जी है लेकिन subtitle वीडियो में होना काफी जादा important है यह lines तो इतनी बड़ी बड़ी आपको दिख रही है आप अगर चाहते हो कि इस line को मैं break करूँ तो मैं यही भी कर सकता हो इतना सब कुछ होने के वाद जस्ट आपको export बड़न के पर क्लिक करना होगा keep in mind मैं यहाँ पे captions को विल्कुल भी edit नहीं कर रहा हूँ तो जो कोई भी गलती होगी उसको मैं बाद में देख लूँगा लेट्स क्लिक ओन export बड़न अब हमें बनाना है thumbnail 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 के लिए हम एनी फोटो का यूज करेंगे हमने काफी सारी फोटो को यहां पे जनरेट करके रखा है तो पर दोस्त यहां से आपको कोई वी एक engaging पिक को डाउनलोड कर लेना चाहिए लाइक यह फोटो काफी अच्छी मुझे लग रही है तो इसको मैं canva design में लेकर आऊंगा और इसको मैं थोड़ा सा adjust करने की कोशिश करूँगा ताकि यह थोड़ा और engaging और clickable बने मैं चाहता हूँ कि यह तीनों जनरे यहां पे आ जाएं लेकिन इस खाली जगा को मैंचे fill करना पड़ेगा उसके लिए मैं इस photo के उपर click करूँगा then go to edit image and then click on magic expand and then click on hold image and magic expand के उपर अगर हम click करते हैं you will see the जादू आप देख सकते हैं वो खाली जगा यहां पे भर चुकी है सीधा done करते हुए हमारा thumbnail तेयार है लेकिन अब हमें elements में जाना होगा और यहां पे आपको search करना होगा shadow काफी सारी यहां पे आपको shadows देखने को मिलेंगी इन में से कोई की यहां पे उतार लो एड़ इसको कुछ इस तरीके से रख लो अब हमारी वीडियो का title क्या था focus on your happiness not on pleasing others simply text वाले option के पर click करो और यहां पे एक अच्छा सा template चूज करो एड़ इसमें अपना text easily paste कर डालो एड़ कुछ इस तरीके से आपका thumbnail बनकर तयार हो जाएगा यह सिर्फ आपको मैंने sample दिखाया है आप इसको थोड़ा और engaging बना सकते हो इसको हम yellow color भी दे सकते हैं इस तरह से आपका thumbnail तयार हो जाएगा just click on share button and then download easily अब इसको upload करने के लिए आपको simply इसी title का use करना है अपनी वीडियो में and description के लिए आपको chat dpd का सहारा ले लेना है thumbnail आपका already ready है और वीडियो तो आपने कल परसों से बना के रखी है अब सीधा इसको आपको publish करना है अपने new YouTube चैनल के उपर मैंने आपको ये चैनल बनाना तो सिखा दिया and आपको अब हर एक step के वारे में भी पता है कि कैसे कैसे हमें ये videos create करनी है और इसी तरह से अगर आप काम करते हो तो कुछ दिनों बाद आपका YouTube चैनल monetize भी हो जाएगा और आप इस चैनल से earning करना भी start कर जाओगे जब तक आपका YouTube चैनल monetize होगा आपके पास एक अच्छी सी skill होगी मतलब आपको video editing आ चुकी होगी thumbnail बनाना आ चुका होगा title, description, tags ये क्या चीज़े होती हैं ये सब करना आ चुका होगा अब यही छोटी सी skill को आप एक बड़े business में convert कर सकते हैं जिसका नाम है YouTube automation जब आप एक अच्छी earning करने लग जाओ तो आपको freelancer hire करने हैं अपने YouTube channel से कमाया हुआ पैसा विल्कुल भी waste नहीं जाने देना है आपने video editor, researcher and thumbnail editor ये तीन बंदे hire करने हैं और hire आपको fiverr यहां पबग यासी website से नहीं करने हैं क्योंकि जब आप freelancer के पास जाते हो तो charges उनके होते हैं लेकिन जब freelancer आपके पास आते हैं तो फिर charges आपके होते हैं इसलिए आपको अपने YouTube channel के about section में जा करके एक email add-on करनी है और just email के ओपर लिखना है work with us ये तीन word आपको काफी सारे freelancer hire करवाने में मदद करेंगे अब देखना आपके emails भर चुके होंगे freelancer से अब आप उनमें से select कर सकते हो अपने according क्योंकि video dating, thumbnail designing and SEO ये सब तो आपको भी आता है जो आप से बहतर करें simply उनको hire कर लो and same इसी तरह आप multiple channel बना सकते हो and अपने business को एक अच्छे level पे पहुँचा सकते हो और इसी सारे process को हम YouTube automation बोलते हैं एक बार की बात है एक बुड़ा आदमी और एक लड़का फार्माउस में काम करते थे फार्माउस के मालिक ने उने कहा कि वो गाउं जाकर जानवरों के लिए अनाज खरीद लें गदे की मतल से तो वो दोनों गाउं की तरफ निकल पड़े लड़का गदे पर बैठ किया और बुड़ा आदमी उसके साथ चल रहा था रास्ते में एक आदमी मिला जो उन्हें पहचानता था उसने कहा देखो बुड़ा आदमी चल रहा है और लड़का आराम से गदे पर बैठा है शरम की बात है ये सुनकर लड़का और बुड़ा आदमी ने सोचा कि ये सही कह रहा है तो उन्होंने जगा बदल ली अब बुड़ा आदमी गदे पर बैठा है और लड़का चल रहा था दिर बाद एक दुकान के पास रुक कर पानी पीने लगे। दुकानदार ने कहा तुम दोनों बेवकुफ हो गया। तुम्हारे पास गदा आया चलने के लिए फिर भी तुम दोनों चल रहे हो। तो उन्हों ने सोचा कि दोनों गदे पर बैठ जाते हैं। कुछ समय बाद इ उन्हें मुश्किल हो रही थी। जब वो एक छोटे पुल के पास पहुंचे। गदा उनके हाथ से छोट गया। और नदी में गिर गया। और डूबने लगा। गदा डूबते डेक। लोग बूडे आजमी और नड़के को गाली देने लगे। इसी तरह तुम्हारे जंद पर द्यान दो और जो ज़रूरी है उसी पर टेके रहो। तुम्हें अपने आपको किसी और को खुश करने के लिए बदलने की जरूरत नहीं है। तुम वैसे ही प्रवेक्ट हो जैसे हो। सबसे मुश्किल सबक यही है कि चाहे तुम कितने भी अच्छी इंसान हो। चाहे वच्छी इंसान और वड़ि आसे हो।